बॉइस आफ साथ अश्या के न्यू यू यॉर्क स्टूडियो से मैं हूँ साथ अश्या के नाजदीन को खुशाम दीद चलते हैं जुनूबी अश्या और दुनिया भर की आहम खबरों की जानिब लेकिन सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइन्स पर डॉनल्ड टॉम्प ने शुमाली कोडिया के सरबराफ किम जॉंग इन की जानिब से मुलाकात की दावत कबूल कर दी है अक्वाम मुत्यदा में पाकिस्तान की मुस्तकिल मन्दूब मलीहा लोडी का कहना है कि दबाव और धंकियों के जरिये पाकिस्तान से तावन हासिल नहीं किया जा सकता कैनेडर में हुआ अनोखा वाकिया तंखाहें बढ़ने पर डॉक्टर सरापर एतजाज बन गए नेटों की सबसे बड़ी फाजी मश्कें अक्टूबर में रूसी सरहत पर होंगी मश्कों में पैतालिस हजार फाजी शरीक होंगे आल्मी बैंक का कहना है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के इंसर स्ट्रक्चर पर दस अरब डॉलर खर्च करने की जरूरत है हैडलाइन सापने जानी तफसिलाइच चामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा अगर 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 शेयर संटेंग बिगन अगर यर्शों पोलिटिकल परफेशनल और कमर्शल अक्टिविटीज और पर्सपेक्टिव और शोटूट अगर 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 शेयर साथ रहिए ब्रेक के बाद खुशामदीद अमरीकी सदर डॉनल्ल टरप्प ने शुमाली कोरिया के सरबरा केम जॉंग इनकी जानिब से मुलाकात की दावत कबूल कर ली है अमरीकी सदर से मुलाकात के लिए शुमाली कोरिया के एक आला एहलकार ने शुमाली कोरिया के सरबरा की जानिब से एक ख़त पहुंचाया है तरजमान वाइट हाउस सारा सेंडर्स के मताबक शुमाली कोरिया का वफद अमरीकी सदर टरंप से जल मिलना चाता है म्मलाकात का व tolerant और जगा का एलान बाद में किया जाएगा वफ्द समेञे जुनूबी कुरिया के सरब्रा की ट्र medium से माई में हो सकती है मुलाकात में जोरी हत्यारों में कमी पर बात होगी जबके किसी भी मौहिदे तक शमाली कोरिया पर लगी पाबंदियां बरकरा रहेंगी उन्होंने ये भी बताया कि शमाली कोरिया के सरबरा जोरी हत्यारों और मिजाईलों का प्रोग्राम तरक करने और जोरी हत्यारों की सफाई के लिए भी तैयार है अक्वाम मतहदा में पाकिस्तान की मस्तकिल मंदूब मलिया लोदी ने कहा है कि दबाओ और धमक्यों के जर्ये पाकिस्तान से तावन हासिल नहीं किया जा सकता अक्वाम मतहदर में पाकिस्तान की मस्तकिल मंदूग मलीहा लोदी ने संलामती काउंसल में इसारे ख्याल करते हुए कहा कि अश्रफ गनी की तालिबान को गेर मश्रूत मुजाकरात की पेशर्ष को जाया नहीं करना चाहिए अफगानिस्तान में फरीकें पूर अमन तस्वीय के लिए मुजाकरात करें फोर्सिस की तादाद बढ़ाने से अमन के क्याम की तवक्व नहीं की जा सकती मलीहा लोदी ने कहा कि पाकिस्तान में देशतगर्दी की लहर खतम कर दी काबल और तालिबान को समझ जाना चाहिए कि दूसरे पर फौजी बरतरी मसलत नहीं की जा सकती दबाव और धंकियों के जरीए बाकिस्तान से ताबल हासल नहीं किया जा सकता अफगान सफीर के लजामात मस्तरत करते हैं और अब प्रोपेगेंडा महिम बंध हो जानी चाहिए कैनेडा में डॉक्टरों ने अपनी ही तनखुआओं में इजाफा मस्तरत कर दिया उनका मतालबा है कि पहले नसू की तनखुआओं बढ़ा ही जाएं डॉक्टरों का कहना था कि किसी को बोरियां भर कर तनखुआओं दी जा रही हैं और किसी को चंद नोट देकर धुत कर दिया ये बर्दाश नहीं होगा तनखुआओं बढ़ाने पर डॉक्टरों ने एहत sauce करते हुए कहा कि ना नर्सों की तन्खवाएं बढ़ी और ना ही मरीजों की माली इस्तात में तबदीली आई इसलिए इनकी तन्खवाएं बिला जवाज हैं नेटो की सबसे बड़ी फौजी मशकें अक्तूबर में दूसी सहरत पर होंगी मशकों में 45,000 फौजी शरीक होंगे अमरीकी बहरिया के मेरीन कवर पस कमांडर जर्नल रॉबर्ट बी नेलर ने कहा है कि अक्तूबर में नेटो की बड़े पैमाने की फौजी मशकों का एनिकाद होगा ये मशके सर जंगे खातने के बाद से अब तक की बड़ी मशकें होंगी ये मशके नार्वे के साहिलों पर की जाएंगी और इनमें 200 जंगी बहरी जहास और तैयारे शर्कत करेंगे नेलर ने रूस की सरहदों करीब होने का इशारा देते हुए कहा है कि मुझे यकीन है रूस की तरफ से इस बारे में एकदमात उठाये जाएंगे लेकिन ये हमारे नेटो इत्तिहादियों के दिफा के लिए जरूरी है इस से कब नेलर ने नार्वे में मतायन फाजियों को मतनबह किया था कि अलाके में एक बड़ा जगड़ा शुरू हो सकता है आलमी बैंक का कहना है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची के इंफरस्ट्रक्टर पर 10 अरव डॉलर खरच करने की ज़रूरत है आलमी बैंक ने कहा है कि पाकिस्तान के शहर कराची को अगर जिंदगी गुजारने के काबल शहर बनाना है तो इस पर 10 अरव डॉलर खरच करने की ज़रूरत है ये राकम पाकिस्तानी रुपे में तकरीबन 1100 अरव रुपे बनती है आलमी बैंक के रिपोर्ट में कराची के अरवन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, पानी की फराहिमी और निकासी आब और कच्रे को ठेकाने लगाने के निजाम के खामियों की निशानदही की गई है इन खामियों की बदालत कराची के आवाम के मेरे जिंदगी में तेजी से जवाल आया है रिपोर्ट के मताबक मुल्क की कुल शहरी अबादी का पांचवा हिस्सा कराची में रहता है इसके बावजू दिये शहर तवज्जो से महरूम है कराची में सेक्यूर्टी सूर्ट रहल बहतर हुई है लेकिन गरीब अबादीयों को फॉरन तवज्जो की जरूरत है अमरीका में बरफानी तूफान के बाइस मश्रिकी रियासतों में बिजली की फराहमी मौत तल हो गई है अमरीका में एक हफ़ते के दौरान आने वाले दूसरे सर्माई तूफान के बाइस शुमाल मश्रिकी रियासतें शदीद सर्दी और बरफारी की लपेट में हैं पैंसिलवेनिया से में तक नौशुमाली मश्रिकी रियासतें तूफान का निशाना बनी है जिसके 22 बाज मकामात पर दो फिट से जायत तक बरफ पड़ चुकी है तूफान के 22 लाकों सार्फी इनको बिजली की फराहमी मौतल है अब तक हजारों परवाजे मनसूख की जा चुकी है जबके हकाम ने लोगों से बिला जरूरत सफर और घरों से बाहर निकलने से गुरेस का मशवरा दिया है शदीद बरफबारी के 22 वेल कमपनी एम ट्रेक ने नियू यॉर्क और बॉस्टन के दर्मयान अपनी ट्रेन सर्विस कई घंटों तक मौतल रखी नियू यॉर्क से शहर की नवाही इलाकों और केंटीकर्ट तक जाने वाली देल सर्विस भी तेज हमाओं के 22 पर्ट्रियों पर कई मकामात पर दर्ख गिनने के सबब मौतल है डॉलर्स की चकाचौंद और परदेश की तनहाई कभी कभी सिसक सिसक कर मढ़ने पर मजबूर कर देती है ऐसे ही एक पाकस्तानी की दुखबरी दास्तान सुना रहे हैं फहीम या नियू यॉर्क से नियूर्क के अलाके ब्रुक्टिन में रहाइश फजीर तालिस साला पाकस्तानी की लाश एक अपार्ट्मेंट से मिली है मरहूं की लाश तीन रोज पुरानी बताई जाती है As I know, Marmoth has been living for a long time, because somebody told me he lives at least 15-16 years in this building. He was a yellow cab driver, and night time as I know he driving the taxi in the night time. He is my regular customer, when he come from the job, that time he come to my store and he buy something. Some Pakistani customer told me he never back to the Pakistan. Three years, four years, I saw him, he's a good guy. He saw he living alone here, nobody, he come night time, one o'clock, two o'clock, and morning he go, so he's a nice person. गुजिश्टा चन्द दिनों में इन से मुलाकात ना होने पर तश्वीश हुई, तो उनके अपार्ट्मेंट कर रुख किया. जहां बार बार दस्तक देने के बावजूद अंदर से कोई अबाब नहीं मिला. बादे आज़ा दोस्तों ने जब इनके मुबाइल फून पर काल की तो अपार्ट्मेंट से फून की आवाज आ रही थी, मगर वो फून काल नहीं उठा रहा था, जिस पर दोस्तों और एहले मुहला को तश्वीश हुई और उन्होंने पुलिस को मुतला किया. पुलिस ने मुके पर पहुँच की सूरत हाल का इजाज़ा लिया, पुलिस पिछली खिड़की से अपार्टमेंट में दाखिल हुई, तो मुहमद इर्फान को मुर्दा हालत में पाया. पुलिस ने कानूनी कारवाई के लिए लाश को तहवील में लेकर पोस्माटम के लिए मुतालिका इदारे की तहवील में दे दिया है. एले महला का कहना है के महमद इर्फान बहुत मिलनसार और शरीफ लनसान था. इसकी मौत की वज़ा इसकी बड़सो पुरानी सांस की बिमारी भी हो सकती है. पाकिस्तान में मेरे खामे लाला मुसा के हैं, खारियां के, हाँ जी. तो छे साथ से यहां रह रहे हैं ये. लास्ट टाइम इन से साथ बिरी बाद होई थी. अब एक वीक पहले लास्ट तर्स दे. तो उस टाइम इनको फलू की कोई शकायती और बिमार थे. उसके बाद हमा भारत में कॉंग्रेस के सरबरा राहूल गांदी ने मकबूजा कश्मीर की मौजूर सुरतहाल का जिमेदार मोदी हुकूमत को ठहराया है. और कहा है कि कश्मीर मसले का वाय धल बादचीत के जरिये ही मुम्किन है. सिंगापूर में नेशनल यूनिवरसिटी में पबलिक पॉलिसी से मुतालिक मुबाहिसे के दोरान राहूल गांदी का कहना था कि कश्मीर के हवाले से मुदी सरकार की पॉलिसी मफाहमत के बजाए मखासमत पर मबनी है. यही वज़ा है कि वादी में सुरतहाल भी करती जा रही है. उन्होंने कहा कि साल 2004 में जब यूपिये ने मरकस में हकूमत बनाई तो कश्मीर चल रहा था लेकिन साबिक वजीर आजम मन मोहन सिंग की सरबराही में कश्मीर के बारे में मफामेहाना पॉलिसी अपनाई गई और यही वज़ा थी कि वहां हालात में बेहतरी आई. उन्होंने कहा कि वादी के हलात में बेहतरी लाने और कश्मीर मसले को हल करने के लिए एतमाद साजी और बात चीत नागुजीर है. उन्होंने मुदी पर तनकीत करते हुए कहा कि वो पुलिस तक को कंट्रोल करते हैं और बहुत ही जारहाना किसम की सियासत की जा रही है. वोसा चीसर भी वोसा? यह वोसा ट्ला है? गाइस, आल अचीना बाद BOSA BOSA is a TV representing BOS Arand Aisyan people who live abroad You guys able to watch us on all kind of a smart TV devices It's a one-stop source. You can watch news, views, culture, education and much more BOSA TV is 24 hours with your, on your smartphone, on your smart device पर और दफ्तर में आपके लैपटाप पर तालीम, सेहत और कारोबार साल्थ एशियन्स किसे से कम नहीं हम बताएंगे इनकी तरक्की का राज देसी कैसे बने पर देसी समाजी सरगर्मियों के इहवाल हम पुचाएंगे दुनिया भर में डैलस में देसी अमेरिकन तालीमी, सेहत और समाजी सरगर्मियों में अपनी एक मिसाल हैं एद हो या दिवाली, क्रिस्मिस हो या हौला मौला ये सारे तहवार आप देख सकेंगे एक ही टीवी चैनल पर वासा टीवी कैनिडा में साउथ एशियन्स की जिन्दगी का तरजी अमल सकाफ्ती, सोशल, तालीमी सरगर्मिया किसने क्या खोया, क्या पाया हम रखेंगे आपको बाखबर हम मुजागर करेंगे आईलेंड में साउथ एशियन कम्यूटी के मसाइल और बताएंगे तालीमी, समाजी और सकाफ्ती, सरगर्मियों के हवाल अफगानिस्तान में बदलती सूरते हाल मौाशी और माशिर की मसाइल क्या है हम रखेंगे आपको बाखबर फलक गोश अमारतू, जगमगाती, रोश्ट्यू के शेर दोबाई से हम आपको रखेंगे बाखबर लमा बालमा, बदलती हुई आलमी, सियासी और सकाफ्ती सुर्ते हाल से बाबर फारूक, वोसा टीवी, न्यू यू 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 जर्सी मैं हूँ सारा आमिर, वोसा टीवी, डालस, टेक्सिस, यू एसे मैं हूँ असमा को से, वोसा टीवी, टोरंटो, सालिट चुहान, वोसा टीवी, डबलिन, आर्लेंड, वसीर हो से, वोसा टीवी, साबूला पनिसे, राजासत, वोसा टीवी, दोबाई ब्रेक के बाद, खुशामदी, भाती शहरी बाल कृष्णा दोशी ने टामिराथ का नॉबेल एनाम अपने नाम कर लिया नवे साला इंडियन माहरे तामिराथ बाल कृष्णा दोशी ने इस साल का पुर्वकर प्रिटिसकर प्राइस जीत लिया, ये एज़ाज उन्हें कम आमदन के मकानाट डिजाइन करने की वज़े से दिया गया ये तामिराथ की दुनिया का सबसे बड़ा एवार्ड है और दोशी से जीतने वाले पहले इंडियन है उन्हें एक लाग डॉलर मालियत कवाला ये इनाम कैनेडा के शहर टॉरंटो में मैं मैं एक तकरीब में दिया जाएगा भारती वजर आजब नरेंडर मोदी ने दोशी को नॉबेल प्राइस जीतने पर मुबारक बात पेश की है दोशी मुंबई में इप्तदाई तालिम हासल करने के बाद 1950 की दिहाई में पैरस शले गए थे जहां उन्होंने ले कॉरप से कमपनी के लिए काम किया दोशी ने मुक्तलिफ किसम की इमारते तखलीक की हैं जिन में इदारों की इमारते रहाईशी इमारते गैलरिया और निजी रहाईशगाहे शामिल हैं उन्होंने इन दोर में 6,000 कम कीमत मकानात तामीर किये जिन में 80,000 लोग मुकीम है चीन में शोहर की बेरुखी से परेशान बीवी ने इंतकाम लेने का अनोखा तरीका आजमा लिया शोहर बेचारा अपना सामू लेकर रह गया आज कल बेशतर खवातिन अपने शोहरों से सिर्फ इसलिए नाला रहती हैं कि इनके शोहर घर में हर वक्त मुबाइल इस्तमाल करते हैं मगर अब शोहर हज़रात हो जाएं हुश्यार क्योंकि इन्हें ये आदत महंगी भी पढ़ सकती है चीन में भी शोहर की हर वक्त मुबाइल फॉन पर गेम खेलने की आदत से परिशान बीवी ने घुस्से में अनोखा इन्तिकाम ले डाला शोहर की बेरुखी से नाला खातून ने चुहे पकरने वाला गत्ता इसके मूँ पर चिपका दिया बीवी की इस अचानक हरकत पर शोहर तो पहले खूब तिल में लाया लेकिन फिर बिचारा अपना सा मूँ लेकर रह गया खातून की इस अनोखे इंतिकाम पर मबनी वीडियो सोशल वीडिया पर भी मकबूल हो गई जिन्दगी के मुक्तलिफ शोबों की तरह टेकनॉलिजी के शोबे में भी खावातीन मरदों के शाना बशाना है और अपनी सलाहियतों का भरपूर इजार करते हुए खूब टौलत समेटी है जिन्दगी में तरक्की की दौड में खावातीन अब किसी से पीछे और कम नहीं अमरीका, भारत और चीन के खावातीन टेकनॉलिजी के शोबे में दुनिया के अमी तरीन खावातीन के फैरिस्ट में शामिल है टेकनोलिजी की दुनिया में अमी तरीन खवातीन में ज्यादा का तालुक अमरीका से है जिन में सबसे आगे शेरिल सेंडबर्ग है वो 2008 से फेस्बुक से बतौरे चीफ आपरेटिंग आफिसर वाबस्ता है शेरिल की कुल असासों की मालियत एक अरब 60 करोड है थाईलेंड नामी एक और अमरीकी खातून आईटी से वाबस्ता कंपनी की सीई ओ है और इनके असासों की मालियत भी एक अरब 60 करोड डॉलर है भायती नजाद अमरीकी जैश्री ओलाल का तालुक भी अमरीका से है जो आरिस्टा नेटवर्क से वाबस्ता है और उनके असासों की मालियत एक अरब 30 करोड डॉलर है मैग विटमेन नामी अमरीकी खातून के असासों की मालियत 3 अरब 20 करोड डॉलर है वो कंप्यूटर साथ एदारे हैवलिट पैकर्ड में बतौरे चीफ आप्लेटिंग आफिसर काम कर रही है इस फेरिस्ट में चीन से तालुक रखने वाली लूसी पैंक अली बाबा ग्रॉप में बतौर एग्जेगरिटिव चेरिमन ताइनात है लूसी के असासों की मालियत 1 अरब 10 करोड डॉलर है 81 साल कबर लापता होने वाली खातून पाइलेट का सुराग मिल गया है एक साइनसी रिपोर्ट में कहा गया है कि 1940 में पैसिफिक आइलेंड से मिलने वाली हड्डियां मुम्किना तौर पर मशूर खातून पाइलेट एमेलिया एरहाट की है उनका जहाज और नविगेटर 1937 में बहरुल काइल पर से परवास करते हुए गायब हो गया था एक हालिया तहकीक में दावा किया गया कि जजीरे से मिलने वारी हड्डियां एमेलिया एरहाट की हैं और यह हड्डियां एमेलिया से 99 फीसद मिल गई है इस तहकीक में प्रोफेसर रिचर्ड ने उननी सो इतालिस में की गई तहकीक को चैलेंज किया है कि हवाई से 29 किलो मिटर के फासले पर पैसिविक के जजीरे नोको मोरोर से मिलने वाली हड़ियां किसी मर्थ की नहीं बलके एक खातून की है कहा जाता है कि एमेलिया जब अपने जहास और नेविगेटर के हमरा परवास के दोरान गायब हुई तो वो उस वकत नोको मोरोरो जजीरे की करीब थी वो जहास पर दुनिया का चक्कल लगाने की कोशिश कर रही थी एक बरतानवी मोहिम टीम जो जजीरे पर 1940 में अबादी के असार ढूंट रही थी उन्हें एक इनसानी खोपड़ी खातून का जूता बहरिया का एक आला और शराब की बोतल मिली इराक की अदालत ने दाइश के सरबरा अबू बकर अल बगदादी की बहन को अमर कैद और फासी की सजा सुना दी है इराक की अदलिया के इंतजामी तर्जमान अब्दल सत्तार बायर एक्तार के मताबक ताजिराती अदालत ने बगदादी की बेहन को देशतगर्दों के साथ तावन के इल्जाम पर उमर कैद और फासी की सजा सुनाई है इनके मताबक बगदादी की बेहन ने तफ्तीश के दोरान देशतगर्द तन्जीम को लॉजिस्टिक इमदाद फराहम करने और मौसल में तन्जीम के अराकीन में करंसी तक्सीम करने का इतराफ किया है जबके अबुबकर बगदादी के बेहनोई को भी इस से कबल सजा मौत नेटू और कतर के दर्मयान कतरी फौजी अड़े अलुबैद को बतौरे टार्जिट इस्तमाल करने का मौईदा तैपा गया है नेटू के सेकेटरी जर्नल यौन्स इस्टॉलिटन बर्ग और अमीर कत शेख तमीम बिन हम्दल सानी के दरमयान बरसल्स में मुलाकात के बाद एक तहरी एलामिया जारी किया गया जिसमें इस मौाहिदे पर दस्तखत किये गए बताया गया है कि इस मौाहिदे के नतीजे मे खिते और अफगानिस्तान में नेटू मिश और आपरेशन में मौाविनत में मदद मिलेगी। इस्टॉलिटन बर्ग ने इस मौाहिदे पर मुसर्ट का इजहार किया और कहा कि नेटू और कत्री फॉल्स लीबिया और सुमालिया में बहरी कजाकों के खिलाफ मुश्तरका त तशद्द का सिलसला अब स्रीलंका तक फैल गया है और वहां एमरजन्सी के नफास के बावजूद बुद इंतिया पसंदों ने मुसल्मानों के घर, दुकाने और गाडियां चला दी हैं। जले हुए घर से एक मुसल्मान नौजवान की लाश मिली है। पुलिस एहलकार ब दिनतिया पसंदों के ग्रोहों के हमलों में दोसो घरों, दुकाने और गाडियों को नुकसान पहुचाया गया है। स्रीलंका में मुसल्मानों पर हमलों के बार अक्वाम मुतहदा ने भी पुलजोर मुजम्मत करते हुए स्रीलंकन हकोमत को कहा है कि वो अकलियतों का नी बनाए। सिफारत खाने ने कहा कि जल्द जल्द एमजन्सी खतम की जाए। स्रीलंका के वजीर आजम रानील विक्रीमी सिंगा ने अपने एक ट्वेट पेगाम में नसल परस्ती और तशदूत की मुजम्मत की है। तालुकात को बेहतर बनाने के लिए कोशा हैं। उन्होंने वशिंटन में पाकिस्तानी सफारत खाने में गेर मुल्की सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 70 साल के दौरान जो बात चीत हुई और जो काम हुआ उसे बहाल करने की जरूरत है। उनका कहना था कि पाक खिते को जोडने के लिए बहुत एहमेत रखता है। पाकिस्तान देशत गर्दी के खात्मे के लिए तमाम सक्त एक्तामाद पर जोड़ देता है। तहमीन जंजुआ का मजीद कहना था कि पाकिस्तान और अमरीका के साथ बात चीत में तमाम इशियोस पर बात करना अमरीका भी पाकिस्तान के साथ बात चीत जारी रखना चाता है। सेकेटरी खारजा ने अफ़ानिस्तान के मसले पर भी बात की और कहा कि हमने अफ़ानिस्तान को पांच वर्किंग गरूप्स की तजवीज दी है। ये वर्किंग गरूप ऑपरेशनल हो जाएं तो तमाम इ एक ब्रेक का हमारे साथ रहेगा. ब्रेक के बाद खुशामदीड इंडोनेशिया में फ्लेमिंग फुटबॉल का खेल मकबूलियत अख्तियार करता जा रहा है। खिलाडी जलती हुई फुटबॉल को नंगे पाउंसे किक लगाते हैं। फ्लेमिंग फुटबॉल के खिलाडी रमजान का इस्तक्बाल करने के लिए खुसूसी तौर पर मैच का इनिकात करते हैं। फाइर बॉल गेम की एक टीम 11 खिलाडियों पर मुश्तमिल होती है। इस खिल की खुसूसी बात ये है कि तमाम खिलाडी नंगे पाउ जलती हुई फुटबॉल को किक लगाते हैं। और मुखालिफ टीम के खिलाफ गोल करने की कोशिश करते हैं। फ्लेमिंग फुटबॉल के लिए आम फुटबॉल इस्तमाल नहीं की जाती। नारियल के खुल की मदद से खुसूसी बॉल तयार की जाती है। नारियल के खुल को मिट्टी के तेल और पैटरोलियम में 5-7 रोज भीगोया जाता है। मैच से पहले दोनु टीमों के खिलाडी खुसूसी दुआई करते हैं। मैच से कबल खिलाडी एक दिन और एक रात बगयर कुछ खाई पिये जगते हैं रूस के इलाके साइबेरिया में कटे हुए इनसानी हातों से भरा बैग मिला है वाकिय के बाद इलाके में खौफ और हिरास फैल गया चीन और रूस की सरहत पर वाकिया एक शेहर खिबार करने के एक मकाम से थैला मिला है जिस पर एक मकामी शक्स की पहली नजर पड़ी ताहम अब तक ये मालूम नहीं हो सका कि इसने किसके हाथ हैं किसने काटे हैं और इनका क्या मकसद था इलाके मकीन का कहना है कि शायद यहाथ किसी जर्म या चोड़ी की पादाश में काटे पुलीस ने इत्याद से हाथों का मौाइना करने के बाद कहा है कि हाथों के पास से पटियां और बेंडिज भी मिली है लेकिन अब तक ये मामला हल नहीं हो सका है मुसल्मान अकसरियती मुल्क इंडोनेशिया में दो इस्लामी युनिवरसिटीज में हिजाब पर पाबंदी आईद कर दी गई फ्रांसी सी खबर रसा इदारे के मताबिक स्टेट इस्लामी युनिवरसिटी की सनन कले जागा का कहना था कि उनहोंने ये धायात रूँ हफ़ा हफदे तीन दर्जन से जाह तलबात को जारी किये और अगर उन्होंने इस पर अमल पैरा होने से इंकार किया तो उन्हें तालिमी एदारे से बेध़कल कर दिया जाएगा उनका कहना था कि हिजाब साओधी अरब और दीगर अरबी मुमालिक में आम है लेकिन ये सैकिलर इंडोनेशिया में गेर मामूली है जहां 90 फीसद आबादी एतिदाल पसंद इसलाम के पेरोकार हैं उन्होंने मजीद कहा कि इंडोनेशिया की जियादा तर आवाम के लिए पूरा हिजाब करना नापसंदीदा अरब रिवायत है और कुछ इसे इंतिया पसंद इसलाम से तच्जबी देते हैं योगिया कार्ता में मौझूद एक और तालीमी इदारा एहमद देहलान युनिवरसिटी ने भी मजभी इंतिया पसंदी रोकने के लिए हिजाब पर पाबंदी आइद कर दी है युनिवरसिटी के चांसलर कासी यार्णों का कहना था कि इमतेहनात के दौरान तालबात को हिजाब लगाने की अजाज़त नहीं होगी ताकि उनकी शिनाखत की जा सके इंडोनेशिया की उल्मा कांसल के मकामी इदारे अखुवत इसलामिया फोरम के तरजमान के मताबिक हिजाब का मामला इंफरादी पसंद पर है और तालीम इदारों को उसका इतराम करना चाहिए अमरीका दुनिया का पहला मुलके जहाँ सबसे ज्यादा केद़्ी जेलों में बंद है आलमी सता पर आदादों शुमार खट्टा करने वाली वेबसाइट इस्टेट इस्टन में दुनिया भर की जेलों में कैद अफ़राद की तादाद के बारे में मालूमात जारी की है 4,49,000 अफराद कैदें तीसरे नमबर पर ब्राजीले जहां 6,69,000 अफराद जेलों में कैदें चौथे नमबर पर रूस है जहां इस वक्ट 6,18,000 अफराद कैदें इस रिपोर्ट के मताबिक जनूबी एशिया की बड़ी अबादी वाला मुल्क भारत पांचवे नमबर पर है जहां 4,99,000 अफराद कैदें जबके जनूबी एशियाई मुल्क पाकिस्तान का नमबर इस फैरिस में उनीस वाएं जहां 80,000 अफराद जेलों में कैदें खबरों में फिल वक्त इतना ही मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट vosa.tv अगर आप अपने एद्गेद होने वाली कोई भी एक्टिविटी हमसे शेयर करना चाते हैं तो हमारी दी गई इमेल एड्रेस पे रापता कर सकते हैं देखते रहिए वोईस ओफ साउथ एशिया कर सकते हैं